Hello friends and my dear student, industrial pharmacy के इस Video में हम लोग बात करेंगे about the defect in coating के बारे में। इस Video में हम लोग देखेंगे कि कितने प्रकार के डिफेक्ट होते हैं हमारे Tablet Coating में, और इसमें हम लोग डिटेल में बात करेंगे कि उनको हम किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। मेरा नाम है डॉक्टर महमताब सिंह, तो चलिए शुरू करते हैं। तो अगर हम बात करते हैं डिफेक्ट इन कोटिंग के बारे में, इसको हम फिल्म डिफेक्ट भी कहते हैं। Variation in the formulation and processing condition result in unacceptable quality defect in the coating. तो अगर हम अपने फार्मूलेशन में और जो हमारी कोटिंग की प्रोसेस है उसकी कंडीशन में अगर वेरिएशन करते हैं तो हमें जो है अनएक्सेप्टेबल क्वालिटी डिफेक्ट अपनी कोटिंग के अंदर देखने को मिलता है। तो इस Video में हम लोग इसको भी देखेंगे कि हम कौन-कौन से डिफेक्ट होते हैं और इसको भी देखेंगे कि उनको हम किस तरह से सॉल्व करते हैं। तो अगर हम इन डिफेक्ट्स को कैटेगराइज करना चाहें तो हम लोग आसानी से इसको हाँ, कर सकते हैं। जो हमारे वो डिफेक्ट मतलब फार्मूलेशन में वेरिएशन के कारण हो रहे हैं उनको एक हम अलग हाँ, कैटेगरी में डाल सकते हैं। जो हमारे प्रोसेसिंग कंडीशन की वेरिएशन के कारण हो सकते हैं उनको एक हम जो अलग कैटेगरी में डाल सकते हैं, और जो इनके एक मिक्सचर के रूप में हो रहे हैं उनको हम एक अत-, अ, अलग कैटेगरी में डाल सकते हैं। तो अगर हम बात करते हैं हम हमारे जो है पहले डिफेक्ट के बारे में, तो ये है Sticking and Picking. तो इसमें क्या होता है, हाँ, overwetting or excessive film thickness हाँ, cause tablet to stick to each other or to coating pan. तो अगर हम अपने हाँ, कोटिंग, हाँ, जो हमारा कोटिंग सोल्यूशन है अगर उसको हम प्रॉपरली कंट्रोल नहीं करते हैं या हमारी जो ड्राइंग की प्रोसेस है उसको अगर हम प्रॉपरली कंट्रोल नहीं करते हैं तो उससे क्या होता है कि जो हमारा कोटिंग सोल्यूशन है वो हमारे हाँ, Tablet के ऊपर उसको जो है वेट कर देता है और जो उसकी, अ, फिल्म की थिकनेस है उसको इंक्रीज कर देता है। तो उससे क्या होता है कि जो हमारी वो टैबलेट्स है वो आपस में स्टिक होना स्टार्ट हो जाती हैं या वो कोटिंग पैन से स्टिक होती हैं। On drying at the point of contact a piece of film may remain adhere to the pan or other वो Tablet. तो इस कंडीशन में हम जब ड्राइंग करते हैं तो हाँ, वो Tablet जहाँ पे कांटेक्ट में है उस प्लेस पे क्या होता है कि जो हमारी फिल्म है वो ए, वो एक दूसरे में वो चिपक जाती है या वो हमारे पैन में जाके वो चिपक जाती है। वो result small exposed area of the core. तो वहाँ जो हमारा Tablet कोर होता है वहाँ पे हमें एक स्मॉल एक्सपोज्ड एरिया देखने को मिलता है। तो अगर हम इसको सॉल्व करना चाहें तो हम अपनी प्रोसेस कंडीशन को चेंज करके हम इसको आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। ये प्रोसेस कंडीशंस क्या है? हाँ, वो reduction in the liquid application rate, increase in the drying air temperature, increase in the air volume. तो हम अपनी एयर के वॉल्यूम को इंक्रीज करके, मीन्स जो है वो ज़्यादा एयर को सप्लाई करके, जो हमारी एयर है उसके टेम्परेचर को इंक्रीज करके या जो हम हमारा कोटिंग लिक्विड है उसके एप्लीकेशन वो रेट को रिड्यूस करके हम इस प्रॉब्लम को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। उसके बाद जो हमारा अगला डिफेक्ट है ये है Roughness. तो इसमें क्या होता है, एक रफ और वो gritty surface is a defect observe when the coating solution is applied by a spray. तो अगर हम स्प्रे के थ्रू अपने कोटिंग सोल्यूशन को अप्लाई करते हैं तो अक्सर हमको ये देखने को मिलता है कि जो हमारी हाँ वो Tablet की जो हमारी सरफेस है वहाँ पे हमें वो रफ और वो ग्रिटी हाँ सरफेस देखने को मिलती है। ये किस कारण से होता है? अगर जो हमारी स्प्रे की ड्रॉप्स हैं वो हमारे हाँ वो Tablet बेड पे पहुंचने से पहले ही अगर वो ड्राई हो जाती हैं तो उस कंडीशन में ये प्रॉब्लम हमको देखने को मिलती है। तो इससे क्या होता है, जो हमारी हाँ स्प्रे ड्राइड पार्टिकल्स हैं वो हमारी वो Tablet के ऊपर डिपॉजिट हो जाते हैं और एक हमें वहाँ पे रफ और ग्रिटी सरफेस देखने को मिलती है। हाँ, तो अगर हम बात करें कि हम इसको किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं तो इसमें हमारा जो स्प्रे का नोज़ल है उसको हम हमारे वो Tablet के बेड के पास में अगर मूव कराते हैं या उसके पास में लाके स्प्रे करते हैं तो हम इस प्रॉब्लम को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। अगली जो हमारी प्रॉब्लम है ये है, है Orange Peel Effect. तो इसमें क्या होता है, inadequate spreading of the coating solution वो बिफोर ड्राइंग। तो अगर हमारा जो स्प्रे का कोटिंग सोल्यूशन है वो प्रॉपरली स्प्रेड नहीं हो रहा है और, और वो ड्राइंग अभी प्रॉपर नहीं हो रही है तो उस कंडीशन में क्या होता है, मतलब काज मतलब बम्पी और orange peel effect on the coating. तो वहाँ पे हमें एक Orange Peel Effect टाइप का वहाँ पे देखने को मिलता है। मतलब ऑरेंज पील मतलब जो हमारा संतरा होता है उसका छिलका, तो उसको हम लोग हाँ जब उखाड़ते हैं तो उस तरह का इफेक्ट हमें अपनी वो Tablet Coating के साथ में देखने को मिलता है। हमारी जो फिल्म है वो हमारी वो Tablet को छोड़ती है और वहाँ से अलग हो जाती है। तो इसको अगर हम सॉल्व करना चाहें तो हम लोग आसानी से इसको सॉल्व कर सकते हैं। जो हमारा कोटिंग का सोल्यूशन है उसको अगर हम थिन कर देते हैं उसमें और सॉल्वेंट को ऐड करके, तो हम अपने जो कोटिंग सोल्यूशन है उसकी अगर थिकनेस को कम कर देते हैं तो हम आसानी से इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। उसके बाद जो हमारा अगला डिफेक्ट है ये है Bridging and Filling. तो इसमें क्या होता है, जो हमारा तो इसमें क्या होता है, अगर हम इसको आसान भाषा में वो देखें तो अक्सर हम लोग देखते हैं कि जो हमारी वो टेबलेट्स होती हैं उनके ऊपर कोई ना कोई होता है, मतलब मोनोग्राम होता है या कोई एक लाइन होती है। तो जो हमारा कोटिंग हाँ सोल्यूशन है वो उसके ऊपर कोई ब्रिज फॉर्म कर देता है या उसको फिल कर देता है, तो मतलब वो हमारा इस जो है कैटेगरी में आता है। वो ड्यूरिंग ड्राइंग the film में श्रिंक एंड द मतलब pull away from sharp corners of an इंटेग्लिएशन और बाइसेक्ट। तो उस कंडीशन में जो हम कह सकते हैं कि जो भी हमारी लाइनिंग है या जो भी हमारा बाइसेक्ट्स है उसके ऊपर जो हमारा कोटिंग सोल्यूशन है वो एक ब्रिज फॉर्म कर लेता है, वो, वो resulting in the bridging of the surface depression. तो इस कंडीशन में अगर हमें इसको सॉल्व करना है तो हम इसको आ-, आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। इसको अगर हम अपने कोटिंग मतलब सोल्यूशन के अंदर प्लास्टिसाइजर की कंसंट्रेशन को इंक्रीज कर दें या अपने प्लास्टिसाइजर को अगर हम चेंज कर देते हैं तो हम आसानी से इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। उसके बाद जो इसमें अगला था वो क्या है, मतलब फिलिंग। इसमें क्या होता है, मतलब filling is caused by too much application of the solution. तो अगर हम अपने जो सोल्यूशन को बहुत ज़्यादा इसके अंदर डालते हैं तो क्या होता है कि जो भी हमारी लाइनिंग्स हैं वो उसमें फेल्ड हो जाती हैं। तो इसको अगर हमें कंट्रोल करना है, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है तो हम लोग आसानी से कर सकते हैं। मतलब proper monitoring of the fluid application rate and thorough mixing of the वो Tablet. तो अगर हम प्रॉपरली अपने फ्लूइड एप्लीकेशन रेट को मॉनिटर करते हैं, कंट्रोल कर लेते हैं और अपने वो Tablet को प्रॉपरली मिक्स करते हैं तो हम इस प्रॉब्लम को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। हमारे Tablet का अगला डिफेक्ट है Blistering. When coated वो tablet require further drying in the oven to rapid evaporation of the solvent from the core and the effect of high temperature, strength, elasticity and the adhesion of the film result in blistering. तो अगर हमें अपनी जो हमारी कोटेड Tablet है उसको और ड्राई करना है किसी भी ओवन में और उस प्लेस पे हम अधिक टेम्परेचर अप्लाई कर देते हैं, जो हमारा सॉल्वेंट है वो अगर रैपिडली इवापोरेट होता है तो जो हमारी स्ट्रेंथ है, मतलब जो हमारी फिल्म है उसकी जो स्ट्रेंथ है, उसकी जो आप कह सकते हैं इलास्टिसिटी है और उसका जो एडेशन है वो वहाँ पे डिस्टर्ब होता है और हमें एक Blistering इफेक्ट वहाँ पे देखने को मिलता है। तो अगर हम इसको सॉल्व करना चाहें तो आसानी से वो कर सकते हैं। जो हमारी ड्राइंग की अलग कंडीशन है अगर उसको हम प्रॉपर मेंटेन रखते हैं तो हम इसको जो आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। मीन्स जो हमारी ड्राइंग की प्रोसेस है अगर उसको हम स्लो कर देते हैं तो हम इसको आसानी से सॉल्व कर लेते हैं। जो हमारा अगला है ये है Hazing और Dull Film. तो इसमें क्या होता है, इसको हम ब्लूम भी कहते हैं। अदर वो coating become dull immediately और आफ्टर ए प्रोलॉन्ग स्टोरेज। तो अगर हम अपनी वो Tablet को, अ, कोटिंग कर रहे हैं और जो उसकी कोटिंग है अगर वो डल हो जाती है मतलब फ़ौरन, या अगर उसको हम लॉन्ग टाइम तक स्टोर करते हैं और वो उस कंडीशन में वो डल हो जाती है तो इसको हम Hazing या Dull Film कहते हैं। Normally it occur together with the हाँ, सरफेस Roughness के साथ में ही ये हमें वो देखने को मिलती है। वो दिस इज वो due to the low molecular weight of the plasticizer or too high temperature is use. तो अगर हम जो प्लास्टिसाइजर यूज कर रहे हैं उसका मॉलिकुलर वेट कम है या हम बहुत ज़्यादा टेम्परेचर वहाँ पे यूज़ कर रहे हैं तो ये डिफेक्ट हमें देखने को मिलता है। तो इसको हम लोग आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। Increase molecular weight and concentration of the plasticizer. तो प्लास्टिसाइजर के मॉलिकुलर वेट और उसकी कंसंट्रेशन को इंक्रीज करके हम इस, अ, प्रॉब्लम को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। जो हमारा अगला डिफेक्ट है ये है Color Variation. तो इसमें क्या होता है, the problem occur by processing और कंडीशन और फार्मूलेशन। तो ये जो प्रोसेसिंग कंडीशन के कारण भी होती है और जो हमारा कोटिंग का फार्मूलेशन है उसके कारण भी ये प्रॉब्लम हमें देखने को मिलती है। तो इसमें आइए हम लोग देख लेते हैं। Improper mixing, unequal spray pattern, insufficient coating and migration of the soluble dyes or plasticizer. तो हाँ, तो इससे हमें एक अपनी वो Tablet के कोटिंग में Color Variation वो देखने को मिलता है। अगर हम इम्प्रॉपर मिक्सिंग करते हैं, हमारा कोटिंग पैन प्रॉपरली मिक्स हमारी Tablet को नहीं कर रहा है, जो स्प्रे का पैटर्न है वो अनइक्वल है, हम प्रॉपरली स्प्रे नहीं कर रहे हैं, अगर हम प्रॉपरली कोटिंग नहीं कर रहे हैं या जो हमारा सॉल्युबल डाई है वो हमारे कोटिंग सोल्यूशन के अंदर से माइग्रेट हो रहा है, तो उस कंडीशन में हमें एक जो Color Variation का डिफेक्ट देखने को मिलता है। हाँ, तो आइए अब हम लोग देख लेते हैं इस प्रॉब्लम को हम किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। Use of lake dye eliminate dye migration. तो अगर हम कोई लेक डाई यूज करते हैं तो ये जो उसका माइग्रेशन है उसको एलिमिनेट करता है। A reformulation with the different plasticizer and additives solve film in instability. हाँ, तो अगर हम कोई डिफरेंट प्लास्टिसाइजर यूज़ करते हैं और अपने कोटिंग सोल्यूशन को रिफार्मुलेट करते हैं और उसमें कुछ और एडिटिव ऐड करते हैं तो हम इस इनस्टेबिलिटी की प्रॉब्लम को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। हाँ, तो अगली जो हमारी प्रॉब्लम है ये है Cracking. तो इसमें क्या होता है, वो cracking occur if internal stress in the film exceed the और वो tensile strength of the film. तो जो हमारी वो Tablet की इंटरनल स्ट्रेस है वो अगर एक्सीड कर जाती है हमारी जो फिल्म है उसकी हाँ, वो टेंसिल स्ट्रेंथ से, तो हमें ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है, Cracking की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। The small fine cracks observe on the upper and lower surface of the tablet. तो इस कंडीशन में हम इसको किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं, ये अगर हम अपने हाँ जो फिल्म है उसकी टेंसिल स्ट्रेंथ को इंक्रीज कर देते हैं तो हम आसानी से इसको सॉल्व कर सकते हैं हाई मॉलिकुलर वेट पॉलीमर को यूज़ करके। तो अगर हम हाई मॉलिकुलर वेट का पॉलीमर यूज़ करेंगे तो जो हमारी फिल्म फॉर्म होगी उसकी जो टेंसिल स्ट्रेंथ है वो जो वो काफ़ी अच्छी होगी और Cracking की प्रॉब्लम नहीं आएगी। Okay friends and my dear student, ये डिफेक्ट आप लोगों को समझ में आ गए होंगे। कहीं पे भी कोई कंफ्यूजन है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस टॉपिक का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस Video को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही Video देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.